तो SADRAG की इस प्रेजेंटेशन में आपका स्वागत है। मेरा नाम है शिखर प्रधान और मैं आपकी इस कंप्यूटर सीरीज़ की सारी वीडियोस में आपका प्रेजेंटर रहूँगा। आज हम पहला विषय जो Computer Basics है उसके साथ हम इस सीरीज़ का आरंभ करेंगे। तो चलिए जानिए कंप्यूटर क्या होता है। तो कंप्यूटर क्या है? कंप्यूटर एक ऐसी मशीन है जो किसी भी प्रकार के डेटा को अपने अंदर इनपुट की तरह लेती है, उस डेटा के ऊपर कुछ काम करती है, यानी उसकी डेटा के ऊपर प्रोसेसिंग करती है और उससे कुछ काम की इंफॉर्मेशन बाहर की तरफ आउटपुट करती है। कंप्यूटर एक एक बिजली से चलने वाली डिवाइस है, एक बिजली से चलने वाला यंत्र है जो बहुत ही कम समय में बहुत ही बड़ी-बड़ी कैलकुलेशंस कर सकता है। कंप्यूटर के दो भाग होते हैं, एक होता है उसका हार्डवेयर और एक होता है उसका सॉफ्टवेयर। हार्डवेयर के इटसेल्फ दो भाग हैं, जो होता है एक इनपुट डिवाइस और एक आउटपुट डिवाइस। इनपुट डिवाइस हमारा एक ऐसा भाग होता है जिससे हम किसी भी प्रकार का डेटा कंप्यूटर के अंदर देते हैं। इसके प्रकार होते हैं कीबोर्ड, माउस, इसके साथ साथ माइक आदि। उसके अलावा आउटपुट डिवाइसेस जैसे हमारे मॉनिटर, हमारा प्रिंटर, हमारे स्पीकर, ये हमारे सारे आउटपुट डिवाइसेस होते हैं। इन दोनों के बीच का एक बेसिक फ़र्क ये होता है, जो किसी भी प्रकार का इंफॉर्मेशन अगर मुझे कंप्यूटर के अंदर भेजना है, किसी भी प्रकार का डेटा मुझे कंप्यूटर के अंदर डालना है, तो मैं इनपुट डिवाइसेस का प्र, प्रयोग करता हूँ और उस डाले हुए डेटा से अगर मुझे कुछ काम की इंफॉर्मेशन बाहर चाहिए और वो चीज़ मेरे को देखने के लिए आउटपुट डिवाइसेस चाहिए। जैसे मॉनिटर हमारा जितना भी हमने इनपुट किया होता है या फिर जो भी हम कार्य कर रहे होते हैं कंप्यूटर के ऊपर वो हमें दिखाता है। और उसके अलावा प्रिंटर, जो भी चीज़ हम चाहते हैं प्रिंट कराना वो एक कागज़ के ऊपर प्रिंट करके आउटपुट की तरह वो हमें दिखाता है। दूसरा कंप्यूटर का भाग होता है जो एक बहुत ही अहम भाग है, वो होता है उसका सॉफ्टवेयर। सॉफ्टवेयर के कई प्रकार होते हैं, बट आज हम सिर्फ दो ही प्रकारों के बारे में जानना चाहेंगे। वो होता है एक ऑपरेटिंग सिस्टम सॉफ्टवेयर और एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। तो ऑपरेटिंग सिस्टम सॉफ्टवेयर एक ऐसा प्रोग्राम होता है जो एक आदमी, जो एक मनुष्य और एक कंप्यूटर के हार्डवेयर के बीच में काम करता है। पुराने ज़माने के कंप्यूटर सॉफ्टवेयर्स में ये ऑपरेटिंग सिस्टम एक विजुअली ऑपरेटेड सिस्टम नहीं होता था, यानी एक तस्वीर के तरीके से दिखने वाला सिस्टम जिसमें हम एक माउस का प्रयोग करके बस पॉइंट एंड क्लिक, यानी मॉइस माउस को हम पॉइंट करेंगे किसी भी वस्तु के ऊपर और उसको दबा के एक्सेस कर पाएंगे। ये पुराने ज़माने के कंप्यूटर्स में नहीं हो पाता था और उस वक्त हमें एक हार्ड कोडिंग करने वाले प्रोग्राम्स की ज़रूरत पड़ती थी इसे एक्सेस करने के लिए।
इसको समझने का एक बहुत ही अच्छा एग्जाम्पल उदाहरण यानी उदाहरण ये है कि हम मान सकते हैं कि हार्डवेयर जो हमारे Computer का है, वो हमारे क्रिकेट खेलने वाले यंत्र जैसे हमारा बैट, बॉल, विकेट, ग्लव्स यानी उसका इक्विपमेंट हम उसको ये मान सकते हैं। एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर जिसके बारे में अभी हम पढ़ेंगे, वो हम मान सकते हैं क्रिकेट के खिलाड़ी हैं और जो ऑपरेटिंग सिस्टम है, वो हम मान सकते हैं कि उस Computer को चलाने के और उस टीम के पीछे जो उस क्रिकेट टीम के पीछे जो स्ट्रैटेजी है कि हाँ, ये खिलाड़ी हमारे बैट्समैन हैं और ये खिलाड़ी हमारे बॉलर हैं या इस तरीके के हम अपनी फील्डिंग सेट करेंगे, उसको उस स्ट्रैटेजी को हम कह सकते हैं ऑपरेटिंग सिस्टम। ऑपरेटिंग सिस्टम के जो भिन्न-भिन्न प्रकार हैं, जो दुनिया में सबसे ज़्यादा मशहूर आजकल जो जाने जाने वाले हमारे एग्ज़ाम्पल या उदाहरण हैं, वो है एक Linux operating system, Windows 10, Windows XP जो हमारे माइक्रोसॉफ्ट कंपनी ने बनाए हैं और उसके अलावा मैक ओएस जो हमारी एप्पल कंपनी ने बनाया है। डॉस के इटसेल्फ बहुत सारे कंपनीज़ ने बनाया हुआ है। डॉस हमारा एक हार्ड कोडिंग करने वाला ऑपरेटिंग सिस्टम जो पहले ज़्यादा यूज़ होता था, वो उसका एक उदाहरण है। एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर तो एक किसी भी प्रकार का सॉफ्टवेयर जिसको हम यूज़ करके कोई भी हम समस्या सॉल्व करते हैं, उसको हम एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर कहते हैं। यानी अगर मुझे इंटरनेट का प्रयोग करना है, तो मैं क्या इस्तेमाल करूँगा? इंटरनेट ब्राउज़र। अगर मुझे कोई बड़े-बड़े नंबर्स या फिर कोई बड़े-बड़े गणित के सवाल मुझे अगर सॉल्व करने हैं, उनका उत्तर चाहिए, तो उसके लिए मैं क्या प्रयोग करूँगा? कैलकुलेटर। अगर मुझे किसी को लेटर लिखना है, यानी कि खत लिखना है या फिर अपना एक रेज़्यूमे बनाना है, तो उसके लिए मैं क्या प्रयोग करूँगा? एमएस वर्ड। तो इस प्रकार के जितने भी सॉफ्टवेयर जो हमारी किसी भी परेशानी की समस्या को हल करते हैं, उसको हम एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर कहते हैं। तो चलिए जानते हैं कि अभी हम डेटा इंफॉर्मेशन और स्टोरेज के बारे में थोड़ा-सा हम जानेंगे कि डेटा क्या है। डेटा एक बहुत ही बड़ा कलेक्शन है, नंबर, फिगर, डॉक्यूमेंट, डॉक्यूमेंट यानी हमारे कागज़, ऑडियो, वीडियो यानी हमारी आवाज़ें और जो हमारे चित्रकलाएँ हैं, वो जो एक अनप्रोसेस्ड फॉर्म में है, यानी उसके अंदर से मैंने कुछ नया इन्फॉर्मेशन नहीं पैदा किया है जो मेरे किसी कार्य आए, काम में आए, तो उसको हम डेटा कहते हैं। इंफॉर्मेशन, जब मैं किसी डेटा में से कुछ काम की चीज़ निकाल लेता हूँ, जो मेरे एज़ अ यूज़र, जो मनुष्य उस Computer का यूज़ कर रहा है, जिसके उसके काम आए, उस इंफॉर्मेशन, उस उस एक्सट्रैक्ट करे हुए इंफॉर्मेशन जो हमने डेटा में से निकाला है, उसको हम इंफॉर्मेशन कहते हैं। स्टोरेज एक ऐसी जा एक ऐसी डिवाइस या फिर एक ऐसा यंत्र जिसके ऊपर मैं जितनी मेरी जितनी भी इंफॉर्मेशन है या डेटा है जिसको मैं स्टोर करता हूँ, उसको मैं स्टोरेज कहता हूँ। स्टोरेज के दो प्रकार होते हैं, एक फिजिकल स्टोरेज और एक आजकल जो नया फेमस हुआ है ज़्यादा ही आज की दुनिया में, जिसको हम कहते हैं वर्चुअल स्टोरेज। तो फिजिकल स्टोरेज का एग्जाम्पल है CD, ROM, pen drive, hard drive etcetera. और वर्चुअल स्टोरेज जैसे हमारा गूगल ड्राइव या फिर हमारा आई क्लाउड, जो एक फिजिकल यानी एक हार्ड वस्तु में नहीं है, जो एक क्लाउड जो यानी एक वर्चुअल वस्तु है, उसको हम वर्चुअल स्टोरेज कहते हैं। तो कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ Computer हम जानते हैं कि क्या Computer किस चीज़ के लिए ज़्यादा जाना जाता है। Computer उसकी स्पीड के लिए जाना जाता है कि बहुत ही फास्ट होती है Computer की स्पीड। एक्यूरेसी बहुत ही बहुत ही एक्सट्रीमली एक्यूरेट यानी बहुत ही प्रिसाइज उसके अंदर इंफॉर्मेशन और बहुत ही सटीक इंफॉर्मेशन उसके अंदर स्टोर होती है। स्टोरेज क्या एक Computer के अंदर हम बहुत सारी इंफॉर्मेशन और डेटा हम स्टोर कर सकते हैं। क्विक डिसीजन कि Computer के अंदर डिसीजन लेने की जो क्षमता होती है वो बहुत ही जल्दी और बहुत ही तेज़ होती है। रिपीटेड कैपेबिलिटी कि एक टास्क, एक कोई भी कार्य को वो कितने भी बार, अनगिनत बार, बार-बार सेम काम कर सकता है बिना थके। रिलायबिलिटी कि Computer के अंदर कोई भी कार्य मैं बहुत ही तेज़ और बहुत ही सेफ तरीके से कर सकता हूँ विदाउट उसके फेल हुए। कुछ कॉमनली नोन जो फुल फॉर्म है वो है Computer common operating machine purposely used for technological and educational research. RAM random access memory, ROM read only memory, CPU central processing unit, ALU arithmetic and logical unit and CU control unit. तो इसी के साथ हम आज की वीडियो समाप्त यहीं करते हैं। मैं आपसे इस एंड पे आके ये कहना चाहूँ चाहूँगा कि सीखते रहिए और खुश रहिए और सेफ रहिए। धन्यवाद।